लेकिन जो नहीं कर सकते इतना ज्यादा नित्य, उनके लिए मैंने ये विशेष बातें आप तक पहुंचाने का प्रयत्न किया है। आप देखिए, प्रारंभ होता है श्री गुरु चरण सरोज रज निज मन मुकुर सुधारी। तो अयोध्या कांड प्रारंभ होता है श्री गुरु चरण सरोज रज निज मन मुकुर सुधारी, वर्णौ रघुबर विमल जस जोदायक फलचारी। और उसके बाद की जो चौपाइयां हैं, मानस में बाबा तुलसी लिखते हैं, जब ते राम व्याही घर आए, नित नव मंगल मोद बधाए, भुवन चारि दस भूधर भारी, सुकृत मेघ बरसही सुख बारी, रिधि सिथि संपत्ति नदी सुहाई, उमगी अवध अम्बुधि कहु आई, मणिगण पुर नर नारी सुजाति, सुचि अमोल सुंदर सब भांति, कही न जाई कछु नगर विभूति, जन इतने बिरंचि करतूती, सब विधि सब पुर लोग सुखारी, रामचंद्र मुख चंद्र निहारी, मुदित मातु सब सखी सहेली, फलित बिलो की मनोरथ बेली, राम रूप गुणशील सुभाऊ, प्रमुदित होई देखी सुनी राऊ। और फिर आगे बाबा तुलसी लिखते हैं कि सबके उर अभिलाष अस, कहि मनाई महेशु, आप अछत जुबराज पद, राम ही देव नरेश। अब आप स्वयं पढ़ सकते हैं कि इन चौपाइयों में क्या है। बाबा तुलसी यही तो लिख रहे हैं कि जब राम जी का विवाह हुआ और विवाह होकर के जब राम जी अयोध्या वापस आए, तो जब ते राम व्याही घर आए, नित नव मंगल मोध बधाए। अयोध्यापुरी में संपूर्ण नगर में मंगल ही मंगल होने लगे। भुवन चारि दस, चौदह भुवन, पृथ्वी के नीचे सात लोक हैं, पृथ्वी के ऊपर सात लोक हैं, उन चौदह भुवनों में सुकृत मेघ बरसही सुख बारी, सुंदर मेघों की वर्षा। अब बारिश भी कई प्रकार की होती है। एक बारिश ऐसी होती है जो गांव के गांव बहा ले जाती है, बाढ़ आ जाती है, सुनामी आ जाती है, त्रासदियां हो जाती हैं केदारनाथ की तरह। और कोई बारिश ऐसी होती है धीमे धीमे मंद मंद, जब बारिश होती है तो सुगंध आती है, और वह जो बारिश है उस बारिश से अन्न धान्य की पैदावार होती है, सभी का पेट भरता है। एक वृष्टि होती है बुरी एक अच्छी। एक वृष्टि में सूखा पड़ जाता है, बाढ़ें आ जाती हैं, सुनामियां आ जाती हैं, त्रासदियां हो जाती हैं, और दूसरी वृष्टि सुकृत, सुंदर वृष्टि, जिस वृष्टि से किसानों को लाभ होता है, अन्न धान्य की पैदावार अच्छी होती है, लोग भूखे नहीं मरते, सूखा नहीं पड़ता, अकाल नहीं पड़ता, महामारियां नहीं आती, एक वो वृष्टि होती। तो कहा जब राम जी घर ब्याह करके आए तो सुकृत मेघ बरसही सुख बारी, सुख बारी मतलब सुख रूपी जल की वृष्टि हो रही है। और आगे बाबा तुलसीदास लिखते हैं, रिधि सिधि संपत्ति नधी सुहाई, उमगी अवध अम्बुधि कहु आई। उस घर में उस अयोध्यापुरी में रिद्धियां सिद्धियां आने लगी, रिद्धियां सिद्धियां आ गई। जैसे नदी का वेग प्रवाहित होकर के समुद्र में जाकर के मिलता है, वैसे ही अवध में रिद्धियां सिद्धियां सुख संपत्ति बिल्कुल प्रवाह की तरह आने लगी। मतलब इतनी जोर से, इतनी ज्यादा मात्रा में सभी के घर में रिद्धि सिद्धि सुख संपत्ति आ गई है। और अयोध्या के सभी नर नारी बड़े प्रसन्न हैं। कहीं न जाई कछु नगर विभूति, उस नगर की जो महिमा है वो वाणी से वर्णन नहीं किया जा सकता, अवर्णनीय। और सभी लोग ब्रह्मा जी को बार बार धन्यवाद दे रहे हैं। अयोध्या के सभी सब विधि सब पुर लोग सुखारी, रामचंद्र मुख चंद्र निहारी। प्रभु श्री रामचंद्र जी के मुख का दर्शन करते हुए समस्त नगर के जो वासी हैं वो आनंद का अनुभव कर रहे हैं। सभी प्रसन्न हैं, सुखी हैं। और अंत में जो दोहा है बाबा जी लिखते हैं कि सबके उर अभिलाष अस कहि मनाई महेशु। सब प्रसन्न है और प्रसन्न तो है ही, प्रसन्नता के साथ साथ सबके मन में एक इच्छा है, सबके मन में एक अभिलाषा है, सबके मन में एक चाह है। और वह चाह क्या है कि हमारे जो राम जी हैं, राजा दशरथ अब राज्य त्याग करके राम जी को राजा बना दें, युवराज बना दें, अयोध्या का महाराज घोषित करें। ऐसी सबकी इच्छा है अयोध्या की प्रजा की। और इसलिए मनाई महेश, भगवान शंकर को दिन रात वे मनाते हैं, प्रार्थना करते हैं कि भोलेनाथ आप कृपा करें जिससे हमारे राम जी अब राजा बन जाएं।